Good morning students, कल अपन पढ़ रहे थे, पिछे एक लास में अपन ने पढ़ा निर्मला पुतुल को अपन ने पढ़ा निर्मला पुतुल को और निर्मला पुतुल जारखंड से हैं जारखंड से संथाली, जारखंड की जो संथाल जाती है, उससे वो बिलोंग करती है संथाल जाती संथाल जाती का उन्होंने बताया कि किस प्रकार उनकी जो उसेश नहीं है और उनकी जो सकारात मुकता नकारात मुकता संथाल जाती के अंदर जो सकारात मुकता नकारात मुकता है उसके बारे में भी उन्होंने बताया उन्होंने बताया कि जैसे जैसे सहरी करण हो रहा है नगरों की जो सब्वेता है वो गाओं में आ रही है जातियों में आ रही है उस सब्वेता से हमें क्या करना है हटना है और हमारी सब्वेता और सेंस करती अपने विशेशताओं को बचाए रखना है हमारी जो सब्बेता और सेंस करती है, उस सब्बेता और सेंस करती है को सहरी लोग नश्ट कर रहे हैं, उसे बचाना होगा, अगर हम उसे नहीं बचाएंगे, तो हमारा कोई उचित्ते नहीं रह जाएगा, हमें जैसे तैसे करके अपने विशेस्ताओं को और अपनी जो सब्यता है उसे बचाना होगा गाओं में हमारी जो बस्तियों को क्या हो रहा है सहरी करण हो रहा है उस सहरी करण से बस्तियों के उस सहरी करण से हमें हमें बचाना है हमारे समाज को बचाने हैं, हमारी सब्बेता को बचाने हैं अब आगे कवेतरी क्या कह रही है, कवेतरी निर्मला फुतुल आगे क्या कह रही है बितर की आग, दनुस की दोरी, तीर का नुकिला पन, कुलाडी की दार, जंगल की ताजा हवा, नदियों की निर्मलता जंगल की ताजा हवा नदियों की निर्मलता पहाडों का मोन कीतों की दोन मिट्टी का सोंदापन पसलों की लहला हट नाजने के लिए कुला अंगन गाने के लिए गी धंसने के लिए थोड़ी सी किल किला हट रोने के लिए मुठी बर एकान बच्चों के लिए मैदान पसों के लिए हरी बरी गास मुडों के लिए पाडों की सांती और इस ऐ विश्वास बरे दोर में थोड़ा सा विश्वास थोड़ी सी उमीद थोड़े से सपने आओ मिलकर बचाएं कि इस दोर में भी बचाने को बहुत कुछ बचा है अब भी हमारे पास कवेत्री क्या के रिये हैं कवेत्री के रिये हैं कि बितर की आग धनुस की डोरी तेर का नुकिला पन कुलाड़ी की दार जंगल की ताजा हवा नदियों की निर्मलता पाड़ों का मोन गीतों की धुन मिट्टी का सोंदा पन पसलों की लेला है बितर बितर की आग बितर याने अंदर की आग किस के अंदर की आग मन के अंदर की आग मन अंतर करन आजमी का मन आजमी का अंतर करन बितर की आज आजमी के अंदर की आग धनुस की डोरी तेर का नुकिलापन आग आग कहते हैं उत्साय को आजमी के अंदर का उत्सा है आग याने उत्सा है बितर याने मन अंतेकरन आजमी के अंदर की आग आजमी के अंदर का जो उत्सा होता है दार कुलाडी की दार धार का अर्थ होता है पेनापन तीखा पहाड़ों का मोन यानि पाड़ों की स्यांति गीतों की धुन का अर्थ होता है ले जब कोई आजमी गीत गाता है एक ले के अंदर गाता है तो वो क्या होती है वो उसकी होती है धुन क्या होती है धुन होती है मिट्टी का सोंदापन सोंदापन यानि बिट्टी की सुगंद मिट्टी का सोंदापन कब आता है आप देखते होगी बारिस होती है बारिस हो रही है बारिस होने के बारिस होने के बाद मिट्टी की खुस्बू अलग होती है बारिस होने के बाद मिट्टी की जो खुस्बू आती है वह अलग प्रकार की आती है उसे कहते हैं मिट्टी का सोंधा बन बारिस नहीं होगी तो मिट्टे में किसी भी प्रकार के खुस्बू नहीं आएगी बारिस होने के बाद जो खुस्बू आती है मिट्टे की एक अलग प्रकार के खुस्बू आएगी और उस खुस्बू को कहते हैं मिट्टे का सुधापन और पसलों की लेलाहट लेलाहट यानि लहराना बारिस होगी तो मिट्टी का सुधापन मिट्टी की सुगंदी आएगी और जब सुगंद आएगी बारिस होगी तो सुगंद आएगी और बारिस होगी तो क्या होगा पसले होगी और पसले होगी तो पसले क्या करेंगी अब कवेत्री का गया जे लिए कि बितर की आग धनुस्क डोरी तीर का नुकिला पन कुलहाडी की धार जंगल की ताजा हवा नदियों की निर्मलता पहाडों का मोन मिट्टी का सोदा पन पसलों की लह लाहट इसमें कवेत्री चिंतित है कि जो संधाल लोग है निर्मला पुतुल चिंतित हो रही है उन्हें चिंता हो रही है इस बात की चिंता हो रही है उन्हें चिंता हो रही है कि जो संधाल लोग है वो अपने जेवन सहलिक और अपने विसेशताओं को छोड़ रहे है और उनका क्या हो रहे है सहरी करण हो रहे है इसलिए वो चिंतित संधाली लोगों के मन में जो उत्सा होता था वह अब क्या नहीं दिखाई नहीं दे रहे यानि बीतर की आग उनके मन का जो उत्सा उनके अंदर का जो उत्सा था वह अब दिखाई नहीं दे रहे अब दिखाई नहीं देता है उनका वीरता पूर जीवन और साइसी सुभाव अभी बदले रहा है उनका जो जीवन था उनकी जो वीरता थी और उनकी जो जीवन सेली थी वह क्या है और उनका जो सासी सुभाव था वह बदल रहा है अब आगे क्या कह रही है कि दनुस की डोरी तीर का लूगिलापन कुलाड़ी के दार दनुस की डोरी एने संथाली लोग जब उनकी दिन्चरिया में परिवर्दन हो रहा है तो जो वह तीर कमान चलाते थे संथाले लोग किसमें माहिर थे तीर कमान चलाने में तो तीर कमान चलाते हैं धनुस से धनुस के डोरी को चड़ाना पड़ता है उसे डोरी को बोलते हैं प्रतेंचा दोरी को क्या बोलते हैं दोरी को बोलते हैं प्रतेंचा उस प्रतेंचा को जो चड़ाते हैं दोरी को चड़ाते हैं वो अब संथाल लोग नहीं चड़ा रहे हैं संधाली लोग उस धनुस की डोरी को आप नहीं चड़ाते हैं और जो धनुस के ओपर जो तीर चड़ाते हैं धनुस से जो तीर चलाते हैं नुकीले तीर तीरों का नुकीला पर उनके जो नुकीले तीर थे उनका परियोग आप वो नहीं कर रहे हैं तिरों का प्रियोग वो किन पर करते थे तिरों का प्रियोग करते थे अपने दुस्मनों पर अब अपने दुस्मनों पर तिरों का प्रियोग नहीं करते थे ना ही वो धनुस के डोरी चटाते हैं और ना ही तिरों का प्रियोग करते हैं इसलिए निर्मला पुतुल क्या है चि यार कौन-कौन सी दे कुलाडी जिन से कि वो सुखे वरक्षों की टैनिया काटा करते थे अब वह ऐसा काम नहीं कर रहे हैं वरक्षों की टैनिया नहीं काट रहे हैं जंगलों के नस्ट होने से अब उनको ताजी हवा भी नहीं मिल दिये जंगल की ताजा हवा उनके जो जंग जंगल थे, 4 गड़ में जंगल बहुथ है। 46 आदि जंगलों में रहती थी। तो जो जंगल ने, उनका क्या है। उनकी कटाई हो रही है, शेरी करन बढ़ने से जंगलों को काटने से जो ताजा हवा थी वो हवा नहीं मिल रही, नदियों की निर्मलता और नदियों पे अब वैसी निर्मलता नहीं रही है, वैसी स्वच्चता नहीं रही है, जैसी स्वच्चता पहले थी, अब क्यों ने रह क्योंकि परदुषर बढ़ने के कारण नदियों में वैसी स्विचता निरमलता नहीं रही है पहाडों का बौन और पहाड क्या होगे है पहाड होगे है पहाड बौन को होगे है क्योंकि जैसे जैसे पहाडों का दोहन हो रहा है पत्रों का दोहन हो रहा है तो पहाडों पर पह मौन होने लगे, उनको मुहने वाले सांथे अब नहीं बच्ची है, गीतों की धुन मिटी का सुंदा पर पसनों की लहला है, अब कवेतरी आगे क्या करिए, कवेतरी आगे करिए कि सहरी सपेदा के सोर्गुल ने उसे नश्क कर दिये, किसे पहाडों की, पहाडों के मौन को, पहले जैसी सांथी थी, वैसी सांथी अब नहीं रही है, क्यों कि सहर, जो सहरी करन है, वो बढ़ रहे है, सहरों के अंदर सोर्गुल जदा होता है, हल्ला जदा होता है, गाडियों की घड़गडाट जदा होती है, वो घड़गडाट वो जो सहरी करन है, और वो जो सोर्ग पाडों की शांथी को क्याiper लिया है छेन लिया है गितों की धून मिट्टी का सोदापन और अब संथाली लोगों के गितों में वैसे धून वैसा लय नहीं रहे जैसा ल्य पहले था हुआ उनकी जो लोकितों की जो धुने सुनाई देती थी संथाली लोगों के जो लोग की ते उनकी जो दुने सुनाई देती थी उनकी जो ले सुनाई देती थी उनकी गितों गाने में जो ले थी वो अब दिखाई नहीं दे रही है वो अब सुनाई नहीं दे रही है वहां मिट्टी है उसमें पहले जैसा सोंदापन बिल्कुल भी नहीं रहा है और नहीं बिटी में सोंदापन नहीं रहा है तो पसले क्या है लहला नहीं रही है पसले नहीं लहरा रही है पसले नहीं हो रही है पसले होंगी नहीं तो लहरा हैंगी कहां से पसले नहीं हो रही है अब इसका क्या से कवेत्री को चिंता है कवेत्री को चिंता है संताली लोगों की जीवन सहली से कवेत्री को क्या चिंता है कि संताली जो संताली लोग थे उनके अंदर अब वैसा उत्साय नहीं रहा है जैसे पहले उत्साय था ना ही वो अब धनुस की डोरी चड़ाते हैं ना ही आपने दुस अब जंगलों की ताजा हवा मिल रही है जंगलों की ताजा हवा क्यों नहीं मिल रही है क्योंकि वहाँ पर सहरी करण हो रहे है जंगल काटे जा रहे है इसलिए जंगलों में वैसा ताजा बने नहीं रहे है जंगलों काटे जा रहे है तो जंगलों से ताजी हवा कहां से आए और ना ही वहां की नदियों में वैसे पहले जैसी निर्मलता स्वचता रही नहीं रही है क्योंकि पर्दोष्ण अधिक हो रहा है पर्दोष्ण होने से नदियां क्या है ऐपवित रो रही है ऐस्वच रही है स्वच नहीं है और ना ही पाड़ों पर पहले जैसा मोन रहा है मो पाडों के ओर जा रहे हैं इसलिए पहले जैसी सांधी पाडों पर नहीं रही है और ना ही जो संथाल लोग हैं उनके जो लोग इते उन लोग गितों में वैसी धुन रही है जैसी धुन पहले जी वैसी धुन अब नहीं रही है और संथाली लोगों के चार घंड की जो भूमी थी उसके अंदर उसकी मिट्टी के अंदर पहले जैसा सोंदापन नहीं रहा है मिट्टी के अंदर पहले जैसा सोंदापन पहले जैसे सुगंदी नहीं रही है और सुगंदी नहीं रही है इसलिए वहां पर पसले नहीं हो रही है कवेतरी इसी बात को लेकर चिंतित है आगे नाजने के लिए कुला अंगन, गाने के लिए गीत, धंसने के लिए थोड़ी सी किलकलाइट, रोने के लिए बुट्वी बरेगांग, बच्चों के लिए मैदान, पसों के लिए हरी बरी घास, बुट्वों के लिए पाड़ों की शान्ती. अब कवेत्री क्या कह रही हैं? संथाले के लिए खुला आंगन गाने के लिए कवेत्री कह रही है कि संथाले लोगों को नाजना गाना अधिक पिरियता और उनके नाजने के लिए वहां पर खुले खुले आंगन हैं और गाने के लिए अनेक लोग गीत हैं यहां पर कवेत्री निर्मला बुदल संथाले और गाने के लिए लोग के बहुत सारे हैं संदाली वासा के बहुत सारे लोग की तर जो उनको पिरिये गाने के लिए हसने के लिए थोड़ी सी खिल-खिलाइड रोने के लिए मुठे बर एकान अब कवेटरी कह रही है कि लोग परसंद चित रहते हैं और हसते खेलते रहते है हसने के लिए थोड़ी सी खिल खिलाइट वहां के लोग, संधाले लोग क्या हैं कि परसंद मुद्रा में रहते हैं और खिल खिलाते रहते हैं हसते रहते हैं रोने के लिए मुठे बर एकान अब उनके बारे में बात करें कि उनकी जीवन की जो विशेशत हैं, वो बने रहने चाहिए, शहरे प्रभाव से उने बचाय रखना है, कवेद्री कहरी हैं कि संताली लोगों के अनेक ऐसे अवसर है, जहां पर भैक है, आसते हैं, रोते हैं और गाते हैं, और उपस रोने के लिए, वहाँ पर एकांदिस्ता अकेला पन, और वहाँ पर रोने के लिए, बहुत सारा एकांदिस्ता है, बच्चों के लिए मैदान, पसों के लिए हरी-हरी गास, बुटों के लिए पाड़ों की शांती, अब कवेद्री कहा है, संताली लोगों के विशेस्ताओं के बारे में बात कर रही है, कह रही है, कि संताली लोगों के बच्चों के खेलने के लिए गाओं में खोब बड़े-बड़े मिदान है, खोब बड़े-बड़े मिदान है, पसों के लिए हरी-हरी गास, और जो उनके पसों है, उनके चर्णे के लिए हरी-हरी गास खोब मिलती है, कुवेद्री कहरी के बच्चों के लिए बहुत बड़े खेल के मिदान हैं और उनके पसदों के चड़ने के लिए को मरेड़ी गास वहां पर मिल जाती है बुटों के लिए पाड़ों की सांती अब कवेत्री कह रही है कि समाज के जो पुड़े इस्त्रि पुरुस हैं वो पाड़ों पर जाकर सांती कोड़ अपने खुब शांती से रह सकते हैं अपने शांती से जीवन बिता सकते हैं इसका क्या आसे हैं कि जो पाड़ी जो संधाली लोग हैं उनकी विशेष्टाओं को क्या करना है बचाए रखना है उनकी जो विसेश्ता है उने विसेश्ताओं को बचाए रखना है और जो जीवन उनका जो जीवन है उसको सहरी सब्वेदा से दूर रखना है तभी संधाले लोग अपनी जीवन सहली को और अपनी सब्वेदा और सेंसकर्थी को अपनी विसेश्ताओं को बचाए रखे सकती ह और इस एविश्वास बरे दोर में थोड़ा सा विश्वास थोड़ी से उमीर थोड़ी से सपने आओ मिलकर बचाएं इस दोर में भी बचाने को बहुत कुछ बचा है अब भी हमारे पास अब कवेत्री क्या कह रही है कवेत्री कह रही है और इस एविश्वास बरे दोर में दोर का अर्थ होता है समय एविश्वास का अर्थ होता है बरोसा ने करना एविश्वास यानि परोसा ने करना दोर का अर्थ होता है समय थोड़ा सा विश्वास, थोड़ी सी उम्मीद, उम्मीद यानि आसा, किसी से आसा करना, किसी से आसा करना, थोड़े से सपने, सपने होते हैं, अकांगशाएं, सपने क्या होते हैं, अकांगशाएं, आओ मिलकर बचाएं, इस दोर को बचाने में बहुत कुछ है, बचाए हमारे पास कविछत्री क्या कह रही है कि जो सहरी संपेधा है सेरी संप्यता ने कैसा वादावान बना दिया है आ विश्वास कावाना बना दिया है और इस विश्वास बरे दोर में कि ये जो शमय सहरी सब्धा की संपर्ग में आने से ये तो समय ये समय कैसा आगया है एविस्वास का समय आगया है कि कोई भी आजमी किसी दूसरे आजमी पर बरोसा बिल्कुल नहीं करता है इस दोर में इस समय में कोई आजमी किसी दूसरे आजमी पर बिल्कुल भी बरोसा नहीं करता है कि इस ए विश्वास थोड़ी से उमीद, थोड़ी से सपने, कवेतरी कह रही है कि संताली जीवन की समझत, जो विशेशता है, वो क्या हो रही है, मिट रही है, उनमें एह विश्वास का वादावन बनाये जा रहे है, सहरी सबेता की मिलने से, और लोग एक दूसरे को किसकी दरश्टी संधे की संका की दरश्टी से देख रहे है, कि इस एह विश्वास और संधे की इस समय में सामाजिक पवितरता के लिए थोड़ा सा विश्वास बनाये रखना बहुत है, आश्यक है, कि थोड़ा सा विश्वास इस एह विश्वास और संधे बड़े दोर में, कि आदमी आद आपना विश्वास बने लखना अब बाईश्य पर साम सहनुल है कि तोड़ी से उम्हें थोड़ी से सब्ने कि लिएंग भीश्ण धुक्वे defender कि विए जो आने वाला समय उसके पर चुम्हें क dir यह जाहएं और अकांग्शा को सपम्हें परहां थाले करें gloves कि सुनेरे 22 के पड़ती हैं में आसा और अकांग साओं का पैदा होना संतार के प्राकर्दी जीवन में भी संभा हुए है इस वर उसकी क्या करें हम उसकी रक्षा करें आओ मिलकर बचाएं इस दोर में भी बचाने को बहुत कुछ बचाएं अब भी हमारे पास कवेतरी कह रहे हैं कि आओ मिलकर बचाएं अब किसे बचाएं कवेतरी क्या कहने का मतलब यह है कि इस समय जो सहरी करण हो रहा है उस सहरी करण में हमारी और बहुत सारी लोग सब पेता और सेंस करती हैं कर दिया है उससे हैरी करन नश्ट कर दिया है नश्ट कर तो दिया है जितना तो कर दिया है कि अब इस दोर में भी बचाने को बहुत कुछ बचा है कवेंदिरी कह रहे हैं जो नश्ट कर दिया हो तो कर दिया है लेकिन अब इस समय में हमारे पास जो बाकी बचा है कि इस दोर म में इस समय में भी हमारे पास झो कुछ बचाने के लिए बचा यह उसे um बचा करें उस stretch जो नहें बचाना है उनंगी बहुत से विशेशत हैं, अब भी सेश हैं, बची भी हैं, अब भी हमारे पास, बहुत कुछ बचा है, अब भी हमारे पास कवेतरी करें कि जिनकी रक्षा हमें क्या करनी चाहिए, कैसे करनी चाहिए, मिल जूलकर हमें उसकी रक्षा करनी चाहिए और आओ अब हम मिल जूलकर इनको बचाने का प्रेत्न करें हमारे समाज की संताली समाज की जो सप्पेता और सेंस करती है उसे बचाने का प्रियास करें इसका क्या तात परिये इसमें निर्बला पुतुल क्या कह रही है निर्पना पुतुल कह दिये हैं कि जो संधाली लोग हैं उनके जीवन को उनकी सब्धा और संसक्रती को सहरी करण दे जो गाओं का जो सहरी करण हो रहा है उस सहरी करण दे क्या है नश्ट कर दिया है बहुत से ऐसी विशेसा हैं जिनें उन्हें नश्ट कर दिया है लेकिन को बचाना है और उसे बचाने का और अत्यदिक प्रियास करना चाहिए जो हमारी सपेदा और सेशकर्दी बची हुई है उसको बचाने का और ज्यादा प्रेद्म करना चाहिए और बचाने के लिए अब भी हमारे पास बहुत कुछ पढ़ा है हमने ऐसा नहीं है कि सब कुछ ख हमें अब इसके क्विशन अंसर करने है माटी का रंग प्रियोग करते विए किस बात की और संकेत किया है कि इस वाक्यांच से वाक्यांच का प्रियोग करके कवेद्री ने संथाली जो लोग है उनके जीवन की और उनके लोग जीवन की विशेस्ताओं के बारे में बदाया है और संकेत है कि वैब बताना चाहती है कि संथाल के लोग जार कंटे बासा क्या करते है परियोग करते है उनके जिवन में उल्लास होता है, उनके मन में मदूरता होती है किनके संथाली लोगों के, संथाली लोग बोले होते हैं परन्तु आत्म सम्मान के लिए संगर्ष करने की बावना अकडबन है उनके अंदर होता है, किनके अंदर है, संथाल है, लोगों के अंदर है दो में जार गंड़िपन से विप्राह है जा घंड़िपन से अभिपराए एक जार गंड़िपन से विपराह कि स्वाबाविता मोलेकता है उसलों स्क्रागश करते है different उसको उसी प्रकार बिना किसी बनावट के अद्वा बिना अन्य बासाओं के मिनावट के परियोगे करना ही इनका अभिप्राइए इसे ही जार खंड़ी पन है दिल के बोलेपन के साथ साथ अकड़पन और जुजारूपन को भी बचानी की आज सकता पर क्यों बल दिया गए क संतीन इसका क्या अंसर है इसका अंसर है कवेत्री मानती है कि जार खंड़ी लोगों में मन पवित्र होता है कैसा होता है पवित्र होता है यह सुबाव से बोले होते हैं प्रंदो उनमें अकड़पन और जुजारूपन भी होता है सुबाव के बोलेपन अकड़पन और संग उनका पूरक ही दिखाई देता है। प्राय बोले लोग ही एनिती की विरुद तंगर कड़े होते हैं। तदा संगर्श करते हैं बेगे कड़ोर रूख अपनाते हैं। चलाग जो मनुस्य होते हैं बुराय के विरुद को भी हानी के गुण, हानी लाग के गुण करके देखता हैं। बोले लोगों को अत्याचार सहन ही होता है और भी विरुद के लिए उतर पढ़ते हैं। कवेतरी चाहती है कि दिल के बोले पन के साथ साथ उनके अकड़ पन जज़ारों पन की भी रख्षा होने चाहिए। परतुत कविता में आधिवा से समाज की किन बुराईयों के और संकेत करती है। यह जो कविता है निर्मला पुदुल की यह जो कविता है इसमें आधिवा से समाज की कौन-कौन से बुराईयों के और निर्मला पुदुल कवेतरी संकेत कर रही हैं उनको आपको लिखना है यह आपको करना है। इस दोर में भी बचाने को बहुत कुछ बचा है अब भी अमारे पास इस चीज का आपको आशे बताना है। पंक्तियों में कावे संधरिया को धगाटित कीजिए। ठंडी होती दिंचरिया में जीवन की गर्मा है। थोड़ा सा विश्वास, थोड़ी सी उमीद, थोड़ी सी सपने आओ मिलकर बचाए। इन दोनों का कावे संधरिया आपको बताना है। बस्तियों को सहर की किस आबो हवा से बचाने की आशकता है। यह अपनने सुरू सुरू में पढ़ा था। बस्तियों को सहर की किस आबो हवा से बचाने की आशकता है। यह भी आपको ही करना है। इन किशन आंसर को आप अपनी नोट बुक के अंदर जरूर करें ठीक है, ओके थैंक्यू, आप अपना ये चेप्टर दियें पर पूरा होता है, आप इसके किशन आंसर करने हैं और एक बार पढ़ना जरूर है निर्मला पुतल अपको, ठीक है, ओके थैंक्यू